Hello dear students, welcome to digital learning platform of Winsome International School and today we are going to start class ninth की हिंदी हम कर रहे थे। स्पर्श का आज होने वाला है चैप्टर नेक्स्ट, जिसमें हम पढ़ेंगे मेरी एवरेस्ट यात्रा। लिखी गई है बचेंद्री पाल के द्वारा और इनके जो एवरेस्ट यात्रा, इसका जो रोमांचकारी सफर है, क्या क्या किन किन कठिनाइयों का इन्होंने सामना किया और आखिरकार इनके एक एवरेस्ट यात्रा के पहले का जीवन और उनके बाद का जीवन, कैसे उस जीवन शैली में परिवर्तन आया, वो हम देखेंगे इस चैप्टर के अंदर। So let's start. अपनी कलम से इनके द्वारा लिखा गया है। बात करें बचेंद्री पाल की, तो उनका जो जन्म है वो उत्तरांचल के चमोली जिले के पंपा गांव में चौबीस मई उन्नीस सौ चौपन को हुआ। और बचेंद्री पाल जो है वो अपनी माँ, उनकी माँ का नाम है हंसदेव नेगी और पिता किशन सिंह पाल की तीसरी संतान थी। और इससे पहले इनके दो भाई और थे। और जो बड़ा भाई था वो इनको हमेशा मना करता था कि बचेंद्री पहाड़ पर मत चढ़, और जबकि छोटा भाई था उसको वो सपोर्ट करता कि तू मत चढ़ पर तू चढ़। तो इनको लगता था भाई ऐसी ऐसी कौन सी चीज है जो छोटा भाई कर सकता है बट मैं नहीं कर सकती। उन्होंने बोला कि जो ये काम कर सकता वो मैं भी कर सकती हूँ, बट ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है। तो शायद यही इनका मेन रीजन रहा कि एवरेस्ट फतेह करने का, कि कुछ करके दिखाना था। और पिता जो पढ़ाई का खर्च उठाने में असमर्थ थे और आठवीं कक्षा पढ़ाई का जो खर्च था, आठवीं से लेकर जब तक उन्होंने बीएड कंप्लीट करी, लगभग उससे पहले सिलाई कढ़ाई करके वो अपनी पढ़ाई का खर्चा जो स्वयं उठाती थी। और जब इन्होंने दसवीं क्लास जो है वो पास कर ली, उसके बाद बचेंद्री के जो प्रिंसिपल थे इन्होंने कहा इनको आगे पढ़ने दीजिए, ये पढ़ाई में होशियार है। कौन? बचेंद्री पाल। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने आगे पढ़ाई में संस्कृत में एम ए किया है, मास्टर ऑफ आर्ट्स किया है संस्कृत में, और फिर आगे उन्होंने बीएड कंप्लीट करा है। और लक्ष्य के प्रति समर्पण भाव ने इन्हें एवरेस्ट पर विजय पाने वाली भारत की पहली महिला बना दिया। बचेंद्री को पढ़ाव पहाड़ों पर चढ़ने का चाव बचपन से ही था, और जब इनका बड़ा भाई भी पहाड़ पर चढ़ने से रोकता था, जैसा कि मैंने कहा, तो इनको बड़ा बुरा लगता था कि यार ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, भेदभाव क्यों हो रहा है, जबकि छोटे भाई को फोर्स करता था कि जा तू चढ़। तो कुछ ये भी रहा उनके मन में कि नहीं, मुझे तो अब करके दिखाना है, साबित करना है कि जो ये कर सकता है वो मैं कर सकती हूँ। और बहरहाल उनकी जो पहाड़ों पर चढ़ने की जो इच्छा थी वो हमेशा पूरी होती रही। क्यों? क्योंकि छह महीने क्या करते, साल के कुछ महीने ये पहाड़ की जो तलहटी है उनके उस गांव में रहते थे और छह महीने पहाड़ की चोटी पर। तो जब जिन महीनों में वो पहाड़ के नीचे वाली हिस्से में रहते थे कुछ मौसमी कारणों से, कुछ फसल के कारणों से। तब इनका जो स्कूल था वो पहाड़ की चोटी पर था, जो पांच से सात मील की दूरी पर था। तो उनका तो सपना था वो तो पूरा हो ही रहा था, प्रैक्टिस तो हो ही रही थी, पांच से सात मील चढ़ना और उतरना, और वो भी उन पहाड़ों पर। तो ऐसे करके जो उनका मन में दबी हुई इच्छा ही थी पहाड़ के प्रति, वो पूरी हो रही थी, है ना। तो मन में नहीं दबा के रखी उन्होंने। तो जैसे करते हमने देखा कि वो उनकी जो इच्छाएं थी पहाड़ की वो पूरी हो रही थी। और इधर बचेंद्री पाल की पढ़ाई पूरी हुई और उधर Indian Mountain Foundation Indian Mountain Foundation ने ऐसी महिलाओं की खोज करना शुरू कर दिया जो ऐसा एडवेंचर करना चाहती हो कि माउंट एवरेस्ट पे फतेह करना चाहती हो। और इधर उन्होंने खोजना शुरू किया और उस तरफ जैसे ही बचेंद्री पाल को पता लगा वो इस दल में शामिल हो गए। और ट्रेनिंग के दौरान कुछ ही महीनों में बचेंद्री ने साढ़े सात हजार मीटर ऊंची मान चोटी पर सफलतापूर्वक चढ़ी। कितनी? साढ़े सात हजार ऊंची मान चोटी पर सफलतापूर्वक चढ़ी। और फिर कई महीनों की ट्रेनिंग के बाद आखिर वो दिन आ गया जब उन्होंने एवरेस्ट पर विजय के लिए प्रयाण किया। प्रयाण अर्थात पूरे दिल से, पूरे मन से, पूरी लगन से कोशिश की और बचेंद्री ने एवरेस्ट की जो विजय थी वो अपनी रोमांचक पर्वतारोहण की जो यात्रा थी वो संपूर्ण विवरण स्वयं ही कलमबद्ध किया है। अब दो बातें होती है कि एक तो मैंने कोई एडवेंचर किया है उसके बारे में मैं खुद लिखूं मेरी किताब में, तो मेरे जो एक्सप्रेशन होंगे वो बिल्कुल वैसे ही होंगे जैसे मैंने फील किया है। और दूसरा कि मैंने किसी को बताया बट दूसरे किसी इंसान ने उस बारे में लिखा है, तो दोनों का जो भावनात्मक चित्रण है वो अलग अलग होगा। तो इनके खुद से हाथ इनके खुद के हाथों से लिखी हुई किताब की स्टार्ट करते हैं। बचेंद्री पाल अपनी एवरेस्ट की चढ़ाई के सफर की बात करते हुए कहती है कि एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाला दल सात मार्च को दिल्ली से हवाई जहाज से काठमांडू के लिए चल पड़ा था। कहां से? सात मार्च को दिल्ली से पकड़ा एरोप्लेन, चले गए काठमांडू उड़कर। उस दल से पहले ही एक मजबूत दल बहुत पहले ही एवरेस्ट की चढ़ाई के लिए चला गया था, जिससे कि वह बचेंद्री पाल वाले दल के बेस कैंप पहुंचने से पहले बर्फ के गिरने के कारण बने कठिन रास्तों को साफ कर सके। यानी इससे थोड़ा स्ट्रॉन्ग दल था, थोड़ा मजबूती में अट्टे कट्टे शरीर वाले, उनको पहले भेज दिया कि आप जाओ और जहां जो रास्ते हैं बर्फ वाले उनको जो दूसरा दल आ रहा है, जो दूसरा ग्रुप आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सेट कर दो, थोड़ा सही कर दो, ताकि उनको थोड़ा प्रॉब्लम जो है वो कम हो।
बचेंद्री पाल कहती है कि नमचे बाजार शेर पॉलेन का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगरीय क्षेत्र है और यहीं से बचेंद्री पाल ने सर्वप्रथम एवरेस्ट को देखा था। अब वो कैसा रहा होगा वो वो दृश्य जब इन्होंने देखा कि बस मेरा टारगेट है जो बिल्कुल मेरी आंखों के सामने चमकता हुआ सूरज की लालिमा में चारों तरफ रोशनी कर रहा, और वही एवरेस्ट मुझे क्या करना है, फतेह करना है। और जब इसके बारे में सोचा जाता है तो रोंगटे खड़े हो जाते, गूज़बम्प्स आ जाते कि बस कैसी रही होगी इसकी यात्रा। बचेंद्री पाल कहती है कि लोगों के द्वारा बचेंद्री पाल को बताया गया कि शिखर पर जाने वाले प्रत्येक व्यक्ति को दक्षिणी पूर्वी पहाड़ी पर तूफानों को झेलना पड़ता है, विशेषकर जब मौसम खराब होता है। और पहाड़ों पर बर्फीला तूफान तो आम बात है, दक्षिणी पूर्वी पहाड़ी पर तूफानों को झेलना पड़ता है और वही तो रास्ता था जाने का। मतलब अब क्या कर रहे हैं लोग, डरा रहे हैं इनको कि देखो आपको तूफान का सामना करना पड़ेगा। पर जो जिनको मंजिलों पर अपने अभिमान है, जिनको भरोसा है कि मैं कर सकता हूं, तो उसको तूफान, छोटे मोटे तूफान से डर थोड़ी लगता है, कोई डर नहीं लगता। जब उनका दल छब्बीस मार्च को पेरिस पहुंचा तो उन्हें हमें बर्फ के खिसकने के कारण हुई एक शेरपा कुली की मृत्यु का दुख भरा समाचार मिला। शेरपा नाम, शेरपा जो एक तरह का ट्राइब था, वहां की किसी महिला की जो बर्फ खिसकने के कारण डेथ हो गई थी। और आज भी अगर वहां कोई घूमने जाता है तो ऐसे हादसे हमने देखे होंगे, लैंडस्लाइड हो जाता है, बर्फ सिरक जाती है, ये सामान्य सी बात है, बट थोड़ा वहां ध्यान से जाना पड़ता है, कुछ रूल्स है जो फॉलो करने होते हैं। सोलह शेरपा कुलियों के दल में से एक की मृत्यु हो गई और चार घायल हो गए। इस समाचार के कारण बचेंद्री पाल के अभियान दल के सदस्यों के चेहरे पर छाई उदासी को देखकर उनके दल के नेता जो थे कर्नल खुल्लर ने सभी सदस्यों को साफ साफ कह दिया कि एवरेस्ट पर चढ़ाई करना कोई आसान काम नहीं। और जब साथ में इनके कर्नल हो, इंडियन आर्मी के कर्नल हो, तो देखो आर्मी वाले तो किसी से नहीं डरते, चाहे वो देश का हिमालय हो, चाहे फिर कोई विकट समस्या हो, कभी नहीं डरते। और उनके साथ वो है, उन्होंने थोड़ा हौसला बंधाया कि एवरेस्ट पर चढ़ाई करना आसान काम नहीं है, बट ऐसा भी नहीं कि नामुमकिन हो, तो चाहे कुछ भी हो, हमें जो अपना हौसला है वो बुलंद रखना है। ये सुनकर वहां पर जाना मौत के मुंह में कदम रखने के बराबर है। और बचेंद्री पाल कहती है कि उपनेता प्रेमचंद जो पहले वाले दल का नेतृत्व कर रहे थे, वे भी छब्बीस मार्च को पेरिस लौट आए। उन्होंने बचेंद्री पाल के दल की पहली बड़ी समस्या बचेंद्री पाल और उनके साथियों को खुम्बू हिमपात, जो खुम्बू हिमपात हुआ था उसकी स्थिति के बारे में बताया। हिमपात, बर्फ का गिरना, बर्फ का बरसना। उन्होंने बचेंद्री पाल उनके साथियों को यह भी बताया कि पुल बनाकर, रस्सियां बांधकर तय तथा झाड़ियों के रास्ते को चिन्हित कर सभी बड़ी कठिनाई का जायजा ले लिया गया है। कि वहां जो टीम गई थी उन्होंने क्या करा, पूरा सर्वे कर लिया है। पूरे पुल जो थे सुरक्षा के नजरिए से वो बांध दिए गए हैं। अब चाहे सुरक्षा कितनी हो, जब तक इंसान के मन का खौफ है, इंसान के जो दिमाग में दिल और दिमाग में उनके जो खौफ है, जब तक वो नहीं जाता तब तक वो कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। चाहे वो चाहे वो कोई एग्जाम हो या फिर एवरेस्ट की चढ़ाई, दोनों का जो खौफ है वो बराबर ही है। अगर उनकी तुलना की जाए तो बराबर है। तो हमें क्या करना है, बस इसी जो डर है हमारा, ये जो फीवर है, इसको ओवरकम करना है, इससे दूर नहीं भागना है, इसको बस परास्त कर देना है। उन्होंने बचेंद्री पाल और उनके साथियों का ध्यान इस पर भी दिलवाया कि ग्लेशियर बर्फ की नदी है और बर्फ का गिरना अभी जारी है, अभी तक गिर रही है बर्फ, और जिसके कारण अभी तक के लिए अभी तक किए गए सभी काम व्यर्थ हो सकते हैं। कि जितनी आपने मेहनत की है, हमने वहां जाके पुल बांधा, सर्वे किया, सड़कें साफ करी, उन पहाड़ों से बर्फ को हटाया और जो रास्ता था उसको सही किया, उसकी मार्किंग की, सब का सब पानी में मिल सकता है और उन लोगों को रास्ता खोलने का काम दोबारा करना पड़ सकता है, गुंजाइश हो सकती है। और बचेंद्री पाल कहते हैं कि बेस कैंप में पहुंचने से पहले उन्हें और उनके साथियों को एक और मृत्यु की खबर मिली। अब सोचो, इमेजिन करो कि हमारी जो उम्र है वो इतनी नहीं कि हम पूरे बूढ़े हो गए, हम एक पच्चीस से छब्बीस साल की एज पर है और हम ऐसी जगह जा रहे हैं जहां का भरोसा नहीं कि हम जिंदा लौटेंगे या नहीं। और उस दौरान हमें खबरें मिलती रही कि आज एक की मौत होगी, आज दूसरे की मौत होगी, तो पांव वहां डगमगा जाते हैं, हिम्मत नहीं होती कि मैं इससे अब आगे की ओर कदम रखूं। पर उस समय भी जो बचेंद्री पाल थी वो डटी हुई थी उसी हौसले के साथ कि बस करना है मतलब करना है। मांझी the mountain man में एक कहावत है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और जलवायु के सही ना होने के कारण एक रसोई सहायक की मृत्यु हो गई और निश्चित रूप से अब बचेंद्री पाल और उनके साथी आशा उत्पन्न करने की स्थिति में नहीं थे। अब जो है होश है वो काम नहीं कर रहे, सभी घबराए हुए थे। बेस कैंप पहुंचाने पर दूसरे दिन बचेंद्री पाल ने एवरेस्ट पर्वत तथा इसकी अन्य श्रेणियों को देखा। बचेंद्री पाल हैरान होकर खड़ी रह गई। वो कहती है कि दूसरे दिन नए आने वाले अपने ज्यादातर सामान को वे हिमपात के आधे रास्ते तक ले गए।
जो सामान नया आने वाला था हिमपात के आधे रास्ते तक वो ले गए थे। फिर क्या हुआ, डॉक्टर मीनू मेहता ने बचेंद्री और उनके साथियों को एल्यूमिनियम की सीढ़ियों से अस्थायी पुलों का बनाना, लट्ठों और रस्सियों का उपयोग और बर्फ की आड़ी तिरछी दीवारों पर रस्सियों को बांधना और उनके पहले दल के तकनीकी कार्यों में के बारे में उन्हें विस्तार से सारी जानकारियां दी। सब कुछ बताया कि अगर बर्फ ऐसी हो तो आपको रस्सियां कैसे बांधनी है कि आप गिरो ना, पुल कैसे बांधना है, चढ़ाई कैसे करनी है कि बर्फ अगर स्लिप हो रही है, बर्फ अगर स्लाइड हो रही है तो भी आपको वहां से बच के रहना है। इन सारी जितनी भी सुरक्षा के तहत ध्यान रखना होता है वो सारे के सारे डॉक्टर मीनू ने उनको जानकारी दी। और बचेंद्री कहती है कि उनका तीसरा दिन हिमपात से कैंप तक सामान ढोकर चढ़ाई का अभ्यास करने के लिए पहले से ही निश्चित था कि इस दिन आपको फिक्स प्रैक्टिस करनी है। और रीता गोम्बू तथा बचेंद्री पाल साथ साथ चढ़ रहे थे, दोनों दोस्त थी, और उनके पास एक वॉकी टॉकी था कि जिससे हम क्या करें, अपनी टीम को, अपनी जो मेन कैप्टन है उनको कांटेक्ट में रहें, जिससे वे अपने हर कदम की जानकारी बेस कैंप पर दे रहे थे। और कर्नल खुल्लर उस समय खुश हुए जब रीता गोम्बू तथा बचेंद्री पाल ने उन्हें अपने पहुंचने की सूचना दी, क्योंकि कैंप एक पर पहुंचने वाली केवल वो दो ही महिला थी। उससे पहले जितने भी समस्या हो रही थी सबने हिम्मत छोड़ दी, सिर्फ वो दो ही महिला थी जो उस बेस कैंप पर पहुंचने वाली थी। और कर्नल बहुत खुश हुए, मुकेम्बो बहुत खुश हुआ था कि बस अब प्राउड से सीना ऊंचा हो गया कि इन दोनों ने पहला पड़ाव जो है वो पार कर लिया है। और यही होती है कि हम हर मुश्किल का सामना, हर बड़े से बड़े टारगेट का सामना सीढ़ी दर सीढ़ी करें, वन बाय वन करें, डायरेक्ट ऊंची सीढ़ी से नहीं पहुंचा जाता। तो कर्नल खुश हुए कि अगर इन्होंने ये पार कर लिया तो वहां भी पहुंच जाएंगे। जब अप्रैल में बचेंद्री पाल कैंप बेस में थी, तेनजिंग तेनजिंग अपनी सबसे छोटी सुपुत्री डेकी के साथ उनके पास आए। उन्होंने इस बात पर विशेष महत्व दिया कि दल के प्रत्येक सदस्य और प्रत्येक शेरपा कुली से बातचीत की जाए। और बचेंद्री पाल कहती है कि जब उनकी बारी आई तो उन्होंने अपना परिचय यह कहकर दिया कि वे इस चढ़ाई के लिए बिल्कुल ही नई सीखने वाली हैं और एवरेस्ट उनका पहला अभियान है, जबकि वो साढ़े सात हजार ऊंची चोटी की पहली जो पहाड़ था छोटा, साढ़े सात हजार छोटा नहीं होता, बहुत बड़ा होता है, वो पार कर चुकी थी, वो पहला अभियान कर चुकी थी। बट उन्होंने क्या कहा कि ये मेरी पहली चढ़ाई है। तेनजिंग हंसे और बचेंद्री पाल से कहा कि एवरेस्ट उनके लिए भी पहला अभियान है, लेकिन यह भी स्पष्ट किया कि शिखर पर पहुंचने से पहले उन्हें सात बार एवरेस्ट पर जाना पड़ा था। कहां पहुंचने पर, जो इसका मेन शिखर है, जो सबसे ऊंची चोटाई चोटी है, उस पर पहुंचने से पहले सात बार उनको एवरेस्ट पर चढ़ना पड़ा था, जाना पड़ा था।
क्योंकि बात तब होती है जब आप अपने टारगेट में हंड्रेड परसेंट स्कोर करो। It means कि पहुंचना है तो चोटी पर पहुंचना है, वही आपकी सफलता का जो मार्गदर्शन करेगी, वरना एवरेस्ट पर तो लोग चढ़ ही रहे थे। फिर अपना हाथ बचेंद्री पाल के कंधे पर रखते हुए उन्होंने कहा कि बचेंद्री एक पक्की पर्वतीय लड़की लगती है, उसे तो शिखर पर पहले ही प्रयास में पहुंच जाना चाहिए। बचेंद्री पाल कहती है कि पंद्रह सोलह मई उन्नीस सौ चौरासी को बुद्ध पूर्णिमा के दिन वह लोत्से की बर्फीली सीधी ढलान पर लगाए गए सुंदर रंगीन नायलॉन के बने तंबू के कैंप तीन में थी और वो गहरी नींद में सोई हुई थी कि रात में साढ़े बारह बजे लगभग उनके सिर के पिछले हिस्से में किसी एक सख्त चीज के टकराने से उनकी नींद अचानक खुल गई और साथ ही एक जोरदार धमाका भी हुआ। बता रही है कि पंद्रह सोलह मई की बात है, नाइनटीन एटी फोर को वो बुद्ध पूर्णिमा के दिन कोई नायलॉन का रंगीन कपड़े का उनका टेंट लगाया हुआ था, वहां आराम से सो रही थी, बट अचानक उनके सर पे किसी सख्त चीज से लगी जिनसे उनकी आंख खुल गई और फिर हुआ एक धमाके की आवाज। अब वो क्या था वो बताएंगी। एक लंबा बर्फ का पिंड उनके कैंप के ठीक ऊपर लोत्से ग्लेशियर से टूटकर नीचे आ गिरा था और उसका एक बहुत बड़ा बर्फ का टुकड़ा बन गया था। लोपसांग अपनी स्विस छुरी की मदद से बचेंद्री पाल और उनके साथियों के तंबू का रास्ता साफ करने में सफल हो गए, यानी कि वो फंस गए थे। एक ग्लेशियर का टुकड़ा उनके तंबू के पास गिरा और जो बर्फ का टुकड़ा होता है, हम क्या सोचते छोटा नहीं है, छोटा नहीं होता, बहुत बड़ा होता है, एक रूम के जितना, एक पूरी बिल्डिंग के जितना, इतना कि मतलब आदमी वहां जो रह रहे हैं वो पूरे के पूरे दबके मर जाए। तो रास्ता होता सारा ब्लॉक हो गया था और उनके जो सहपाठी है वो चाकू लेके उनको साफ कर रहे थे रास्ते को। उन्होंने बचेंद्री पाल के चारों तरफ की कड़ी जमी बर्फ की खुदाई की और बचेंद्री पाल को उस बर्फ की कब्र से निकाल बाहर खींच लाने में सफल हो गए, अन्यथा वहां कुछ भी हो सकता था। बचेंद्री पाल कहती है कि अगली सुबह तक सारे सुरक्षा दल आ गए और सोलह मई को प्रातः आठ बजे तक वे सभी कैंप दो पर पहुंच गए और बचेंद्री पाल और उनके दल के नेता कर्नल खुल्लर कैंप पहले पर पहुंच चुकी थी। फिर वहां पहुंचने के बाद बर्फ गिरी और टीम की मदद से वो कैंप दो पर भी पहुंच गई थी। और कर्नल खुल्लर ने पिछली रात को हुए हादसे को उनके शब्दों में कुछ इस तरह कहा कि यह इतनी ऊंचाई पर सुरक्षा का जो कार्य है एक अत्यंत साहस से भरा कार्य था। बचेंद्री पाल कहते हैं कि सभी नौ पुरुष सदस्यों को जिन्हें चोटें आई और हड्डियां भी टूटी, उन्हें बेस कैंप में भेजना पड़ा, क्योंकि एक बर्फ का गिरना, बर्फ सॉफ्ट नहीं होती, पत्थर से भी मजबूत होती है। एक उसका टुकड़ा भी इंसान की जो हड्डियों को वो चूर चूर कर सकता है। और बकायदा नौ पुरुष थे, काफी की हड्डियां टूटी और काफी फ्रैक्चर्ड भी हुए। उन्होंने क्या करा, वापस जो सेफ्टी कैंप था, जो सुरक्षा दल था, उनके पास वापस होम बेस जो है उनको ट्रांसफर कर दिया। तभी कर्नल खुल्लर बचेंद्री पाल की तरफ मुड़े और कहने लगे कि क्या वह डरी हुई है। ये तो सबसे बड़ा, कहते हैं सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आर्मी में सबसे ज्यादा, ये बहुत मजेदार बात है कि जब भी कुछ ऐसा होता है तो हमेशा एक बड़ा जो कैप्टन वगैरह होता है वो अपने टीम से पूछता है डर लग रहा है, फिर सबका होता है no sir, how's the josh, high sir. तो मोटिवेशन मिलता है एक तरह का। और इसके उत्तर में बचेंद्री पाल ने कहा, हाँ मैं उत्तर देगा सर डर तो लग रहा है। कर्नल खुल्लर के फिर से पूछने पर क्या कहा कि क्या वो वापस आना चाहती है। इस बार बचेंद्री पाल ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया, वह वापस नहीं जाना चाहती। ये होता है असली उत्साह, ये होता है असली लगन, एक जज्बा अपने टारगेट को अचीव करने का। और बचेंद्री पाल कहते हैं कि दोपहर बाद उन्होंने अपने दल के दूसरे सदस्यों की मदद करने और अपने एक थर्मस को जूस से और दूसरे को गर्म चाय से भरने के लिए नीचे जाने का निश्चय किया कि अब थोड़ा जूस और चाय पी लिया जाए। उन्होंने बर्फीली हवा में ही तंबू से बाहर कदम रखा। बचेंद्री को जे जेनेवा स्पर की चोटी के ठीक नीचे मिला। जे साथियों में से एक जेनेवा स्पर की चोटी के ठीक नीचे मिला। उसने बचेंद्री पाल के द्वारा लाई गई चाय वगैरह की पी, लेकिन बचेंद्री पाल को और आगे जाने से रोकने की कोशिश भी की, मगर बचेंद्री पाल को से भी मिलना था, उनसे मिलना भी था और उनसे रोक भी रहे थे कि आगे मत जाना। पर ये कोई डरने वाली थोड़ी है, डरती तो आज यहां थोड़ी होती। थोड़ा सा और आगे नीचे उतरने पर उन्होंने की को देखा। इसको देखा, की को। की एक नाम है, ओके। की बचेंद्री पाल को देखकर चौंक गया और उसने बचेंद्री पाल से कहा कि ये की वाला नाम वाला की नहीं, ये की वाला की है। उसने इतना बड़ा जोखिम क्यों उठाया, क्यों ऐसी हालत, ऐसी जगह पर आए कि जहां उसे अपनी जिंदगी क्या करनी पड़े, दाव पर लगानी पड़े। मतलब कोई ऐसी आशंका नहीं कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, कोई श्योरिटी नहीं है कि आप वापस यहां आए तो जिंदा ही वापस जाओगे। बचेंद्री पाल ने भी उससे दृढ़तापूर्वक कहा, वह भी औरों की तरह एक पर्वतारोही है, इसीलिए वह इस दल में आई हुई है और कहती है कि साउथ कोल यानी पृथ्वी पर अधिक कठोर जगह के नाम से प्रसिद्ध एक साउथ कोल। और बचेंद्री पाल कहती है कि अगले दिन वह सुबह चार बजे उठी, उसने बर्फ को पिघलाया और चाय बनाई, कुछ बिस्कुट और आधी चॉकलेट का हल्का नाश्ता करने के बाद वह लगभग साढ़े पांच बजे अपने तंबू से निकल पड़ी। क्योंकि आपको चढ़ाई चढ़नी है तो आपको जो फूड है वो लाइट फूड ही करना पड़ेगा। वहां पानी तो होगा नहीं, क्योंकि जो भी पानी आप रखोगे इतनी बर्फ है कि वो जम जाएगा। तो इन्होंने क्या करा, बर्फ को पिघलाकर और जितने भी उधर साउथ ग्लेशियर या फिर ग्लेशियर की तरफ रहते हैं या फिर हिमालय की तरफ रहते हैं, जो भी हमारे आर्मी के जवान हैं, उनको सबको यही करना पड़ता है। वहां आलू तक जम जाते हैं, आलू भी पत्थर से भी सख्त हो जाते हैं। तो उनको क्या करते हैं फिर वो पहले गर्म करके उनका जो बर्फ है वो खत्म करते हैं, फिर बना के सब्जी बनाते हैं। तो और वहां की मैं बताऊं कि जो गाड़ियां हैं बेस कैंप की, जितनी भी वहां व्हीकल्स होते हैं उनको पूरी रात चालू रखना पड़ता है कि अगर बंद किया तो जो लिक्विड था, जो पेट्रोल वगैरह है या फिर जो इंजन है वो पूरा ठप हो जाता है, तो फिर वो चालू होना मुश्किल है। इसलिए वो पूरी रात जो है जब तक वहां रहती है वो गाड़ी वो ऑन रहती है, ताकि वो इसका इंजन जो गर्म रहे और चालू रहे, बंद ना पड़े। आसान नहीं है उस जगह पर रहना, मौत से भी बदतर जगह है। और उसी जगह पर जो हमारे नौजवान हैं, आर्मी, इंडियन आर्मी जो है वो लगातार वहां बॉर्डर पर रहकर देश की सेवा जो है, ताकि देश के अंदर जो नागरिक है वो सुख चैन की जो नींद है वो बसर कर सके। बचेंद्री पाल कहती है कि सुबह छह बीस पर अंगदोरजी और वह साउथ कोल से बाहर निकले तो दिन ऊपर चढ़ आया था, हल्की हल्की हवा चल रही थी लेकिन ठंड भी बहुत थी। और बचेंद्री पाल और उनके साथियों ने बगैर रस्सी के ही चढ़ाई की। अंगदोरजी एक निश्चित गति से ऊपर चढ़ते गए और बचेंद्री पाल को भी उनके साथ चलने में कोई कठिनाई नहीं हुई। ठीक है, बचेंद्री पाल कहती है कि जमे हुए बर्फ की सीधी ढलाऊ चट्टाने इतनी सख्त और भुरभुरी थी, ऐसा लगता था मानो शीशे की चादरें बिछी हो। उन सभी को बर्फ काटने के फावड़े का इस्तेमाल करना ही पड़ा। और बचेंद्री पाल कहती है कि उन्हें इतनी सख्ती से फावड़ा चलाना पड़ा जिससे कि उस जमे हुए बर्फ की धरती को फावड़े के दांते काट सके। और कहती हैं कि उन्होंने उन खतरनाक स्थलों पर हर कदम अच्छी तरह सोच समझकर उठाया कि अगर थोड़ी सी भी भूल हुई, थोड़ी सी भी लापरवाही हुई तो आप अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। और बर्फ को अगर घर में जो बर्फ जमी उसको भी तोड़ना इतना मुश्किल होता है, तो सोचो वहां हिमालय पर जमी हुई बर्फ कितनी सख्त होगी। और वो छोटी मात्रा में नहीं, बहुत बड़े बड़े पहाड़ होते हैं। सिर्फ उतना रास्ता काट पाना जितना अपन को जाना है, किसी मेहनत पूरा कम नहीं है, बहुत जोर लगाना पड़ता है।
क्योंकि वहां एक छोटी सी भी गलती मौत का कारण बन सकती थी। और बचेंद्री कहती है कि दो घंटे से भी कम समय में ही वे सभी शिखर कैंप पर पहुंच गए। अंगदोरजी ने पीछे मुड़कर देखा और उन्होंने कहा कि पहले वाले दल ने शिखर कैंप पर पहुंचने में चार घंटे लगाए थे और वहीं बचेंद्री की टीम ने दो घंटे से भी कम में ये पूरी चढ़ाई पार कर ली थी। और यदि अब उनका दल इस गति से चलता रहे तो वे शिखर पर दोपहर एक बजे पहुंच जाएंगे। लाटू ने ध्यान दिया कि बचेंद्री पाल इन ऊंचाइयों के लिए सामान्यतः आवश्यक चार लीटर ऑक्सीजन की अपेक्षा लगभग ढाई लीटर ऑक्सीजन प्रति मिनट की दर से लेकर चढ़ रही है। कितनी चाहिए सामान्य? चार लीटर ऑक्सीजन चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊंचाई पर चढ़ते हो अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट वहां ऑक्सीजन कम होती है। सबसे ज्यादा ऑक्सीजन है तो इसी लेवल पर है, और जितना आप ऊपर जाओगे उतना जो ऑक्सीजन का लेवल है, जो जो सांस लेने वाली हवा का जो लेवल है वो कम होता रहता है। और वहां ऑक्सीजन नहीं होगी तो बिना ऑक्सीजन के शरीर तो काम करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक ऑक्सीजन है जो शरीर को पूरा काम हेल्प करने में, वर्क करने में हेल्प करता है। दूसरे भी हैं पर ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है सांस लेने के लिए। तो अब सामान्य चाहिए चार लीटर ऑक्सीजन एक सामान्य इंसान को चढ़ने के लिए या फिर वहां पहुंचने के लिए, क्योंकि जितना आप हार्डवर्क करते हो उतनी अपने शरीर को ऑक्सीजन चाहिए। और उसके बावजूद जो बचेंद्री थी सिर्फ ढाई litre, it means two point five litre oxygen जो है प्रति मिनट की दर से लेकर चढ़ रही थी। बचेंद्री पाल कहती है कि जैसे ही उसने बचेंद्री पाल के रेगुलेटर पर ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ाई, बचेंद्री पाल कहती है कि उन्हें महसूस हुआ कि सीधी और कठिन चढ़ाई भी अब आसान लग रही थी, क्योंकि ढाई लीटर के हिसाब से वो लेकर चल रही थी, कम थी बहुत, पर जैसे ही उन्होंने आपूर्ति बढ़ाई कि ठीक है सही है, तो जब शरीर में ऑक्सीजन जाएगा तभी तो बॉडी काम करेगी, तो उनको लगा कि अब मेरे लिए क्या और, और आसान होगा इतनी ऊंचाई पर चढ़ना। कहती है कि दक्षिणी शिखर के ऊपर हवा की गति बढ़ गई थी। उस ऊंचाई पर तेज हवा के झोंके भुरभुरे बर्फ के कणों को चारों तरफ से उड़ा रहे थे, जिससे दृश्यता शून्य तक आ गई। बर्फ उड़ रही हो, स्नोफॉल हो रहा, और वहां लैंड पे गिरी हुई जो बर्फ भुरभुरी सी है वो भी हवा में उड़ रही है, तो दिखना तो पॉसिबल है ही नहीं कुछ दिखन। यहाँ बात करूं मैं इंडिया की, राजस्थान में अगर यहाँ गर्मी सर्दियां पड़ रही हो और थोड़ा कोहरा आ जाए तब भी कुछ नहीं दिखता, ये तो पूरी की पूरी बर्फ का बुलबुला है, तो दिखना तो पॉसिबल ही नहीं है। उनके बार अनेक बार देखा कि केवल थोड़ी दूर के बाद कोई ऊंची चढ़ाई नहीं है, ढलान एकदम सीधा नीचे चला गया है। यह देखकर बच्ची बात बचेंद्री जो पाल है वो कहती है कि उनकी तो सांस मानो रुक गई थी। उन्हें विचार आया कि सफलता बहुत नजदीक है, क्योंकि जहां भी देख रही है वहां कोई ऊंची चोटी नहीं दिख रही है, सिर्फ नीचे ही दिख रहा है। और थोड़ी सी भूल लाइफ की समाप्ति, जीवन लीला समाप्ति। और तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी के दिन दोपहर के एक बजकर सात मिनट पर वह एवरेस्ट की चोटी पर खड़ी थी। उन्होंने क्या बोला कि अगर इसी स्पीड से वो चलती रही तो लगभग दोपहर एक बजे तक वो उस चोटी पर पहुंच जाएंगे। और ठीक एक बजकर सात मिनट तक, एक बजकर सात मिनट तक वो उस चोटी पर पहुंच चुके थे। एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली बचेंद्री पाल प्रथम भारतीय महिला थी। बचेंद्री पाल कहते कि एवरेस्ट की चोटी की नोक पर इतनी जगह नहीं थी कि वे दो व्यक्ति एक साथ खड़े हो सके, सिर्फ पैर रखने की भी जगह नहीं थी। इतनी नुकीली चोटी पर चढ़ पाना, और चढ़ना तो दूर की बात, उसे उसको इमेजिन करना भी खतरे से खाली नहीं है। और चारों तरफ हजारों मीटर लंबी सीधी ढलान को देखते हुए उन सभी के सामने प्रश्न अब सुरक्षा का था कि अब ये जो चोटी है इस पे आप चढ़ तो गए हो और यहाँ इतनी जगह नहीं है कि दो व्यक्ति एक साथ खड़ा हो सके, खड़े हो सके। थोड़ी सी चूक और पूरी पूरी ढलान से नीचे, और बर्फ इतनी सख्त है कि अगर आप थोड़ा सा सौ मीटर तक आओगे तो जीवन लीला की समाप्ति सामान्य है। उन्होंने पहले बर्फ के फावड़े से बर्फ की खुदाई कर अपने आप को सुरक्षित रूप से खड़ा रहने लायक जगह बनाई। खुशी से खुशी के इस पल में कहती है बचेंद्री, कहती है कि अपने माता पिता का ध्यान आया और वो कहती है कि जैसे वह उठी उन्होंने अपने हाथ जोड़े और अपने रज्जू नेता अंगदोरजी के प्रति आदर भाव से झुकी। अंगदोरजी जिन्होंने बचेंद्री पाल को प्रोत्साहित किया, मोटिवेट किया और लक्ष्य तक पहुंचाया, बचेंद्री पाल ने उन्हें बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की दूसरी चढ़ाई पर भी बधाई दी। उन्होंने बचेंद्री पाल को गले से लगाया और उनके कानों में फुसफुसाया कि दीदी तुमने अच्छी चढ़ाई की। वह बहुत प्रसन्न है। कर्नल खुल्लर उनकी सफलता से बहुत प्रसन्न थे और बचेंद्री पाल को बधाई देते हुए उन्होंने कहा कि वे बचेंद्री पाल को इस अलग प्राप्ति के लिए बचेंद्री पाल के माता पिता को बधाई देना चाहते हैं। वे बोले कि देश को बचेंद्री पाल पर गर्व है और अब वह ऐसे संसार में वापस जाएगी जो उसके द्वारा अपने पीछे छोड़े हुए संसार से एकदम अलग था। अब एक पीक पर, एक पूरी पीक पर वो पहुंच चुकी है, चोटी पर पहुंच चुकी है। जब वो चोटी पर पहुंची थी उससे पहले जो उनके लिए उनका संसार था वो कैसा था कि वो एक नॉर्मल फीमेल थी, नॉर्मल एक लड़की थी जिसको बस सभी के ठीक है। बट वो अब सबसे बड़ी चोटी पर है, एवरेस्ट की चोटी पर है, जिसने इतिहास रच दिया है। और अब जो वो जिस संसार में जाने वाली है वो बिल्कुल अलग होगा। वो संसार वो होगा जिनमें उनकी जो कामयाबी के डंके हैं वो चारों तरफ बजने वाले हैं।
और उसके द्वारा अपने पीछे छोड़े संसार एकदम। और ये है वो फोटो जब बचेंद्री पाल ने जो एवरेस्ट है वो फतेह किया था। चढ़ने के बाद सबसे पहले नमन किसको किया? अपने देश को, और भारत का झंडा वहां फहराया। और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में उन्नीस सौ नब्बे से उनका नाम दर्ज है। भारत की प्रथम, विश्व की पांचवी पांचवी महिला पद्मश्री से सम्मानित, अर्जुन पुरस्कार, स्वर्ण पदक इनको मिला हुआ है। और वर्तमान में टाटा स्टील कंपनी में ये एक एडवेंचरस मोटिवेशन के रूप में काम कर रही है। तो आज का ये चैप्टर यहीं करते हैं फिनिश। नेक्स्ट चैप्टर में इसके लिए मिलेंगे क्वेश्चन आंसर के साथ। तब तक keep learning, keep growing, stay tuned on Winsome International School.